Hey guys, आपका स्वागत आ मोटरॉक्त इन में आज फिर से कैसे आप लोग सेब आज? आज हम बात करने हो ले अबर दा होंडा सेटी 2020 जिसकी प्राइसिंग जस्ट लाइक लाइक जस्नाओ आनाउन्स हुई है और ये वीडियो आपको इन तक देखना चाहिए अगर आपको कुछ भी सवाल हो अबाट दा होंडा सेटी 2020 इसमें आपको सब क्लारडी मिल जाएगी तो शुरू करते हैं आज का सेशन लेकिन उससे पहले मैं कहूंगा तुरंत ही नीचे जो लाल में सब्सक्राइब रिखाया उसके जाको प्रेस कर लीजे वहांना आप मिस्करें काफी सारे एक्साइटिंग न्यूज रिव्यूज कार कंपरेजिन बाइक कंपरेजिन जो माप तक पहुंचाते हैं रोजान वो भी केवल हिंदी में हैं तो शुरू करते हैं आज का सेशन लेकिन लेकिन दूस्दो होंड़ा सेटी 2020 जस्ट लेकिन द लॉणच हो गई है तीन ओ वेसि में आती है वी एक्स दे एक्स यह तीन ओ बेरिंस आपको अक्रास ठेर इंगे तो अगर आप पेट्रोल sent या पेट्रोल के अलावा डीजशर भी अगर आप प्राइजिंग तो अगर मैं इसको कंपेर करूंगा इन टरम्स अफ ऑन रोड प्राइजिंग तो यह लगबग 12 लाग से 17 लाग के आसपास इसकी प्राइजिंग जाती है considering petrol and diesel both options अगर हाँ इसे competition से compare करेंगे तो यह काफी competitive है और Honda City ने बहुत ही जबरदस pricing introduced की है एक और एक चीज आपको बता दू यह कहीं पे भी इनों ने कहा नहीं कि यह introductory pricing है तो I'm sure कि यह pricing ही बरकार रहने वाली है तो Honda City की जो pricing है बहुत ज़ादा aggressive हो चुकी है इसमें आपको तीन variants आते हैं V, VX, ZX इन तीनों variants में जो features दिये हुएं मेरे हिसाफ से काफी जबर दसते हैं अगर हम बात करें purely of the base model which is the V variant इसमें आपको 4 airbags standard आते हैं base model से ही आपको 4 airbags आते हैं 15-inch के wheels आते हैं इसमें 16 नहीं आते हैं 15 आते हैं आपको Alexa इसमें मिलती है on the base model basically Alexa जो connected feature 1 आपको बताया था वो आपको base model में भी मिलता है then you also get 5 years of Honda Connect भी तो Honda ने एक चीज़ एंचोर कि है कि जो आप base model और top model safety पे, features पे, specifications में कहीं पे भी compromise नहीं होगा और ये same चीज़ आपको V model में भी मिलेगी तो 12 लाक रुपे में मेरे हिसाब से ये एक बहुत ही अच्छा package हो जाता है अगर आप दुस्री गाड़ियों से compare करें इसको एक और एक important चीज़ ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप एक variant उपर लेते हैं VX इसमें आपको straight away 6 airbags आते हैं आपको sunroof दिया हुआ है Solange के wheels आते हैं So primarily जो features आपको base model में नहीं मिल रहे हैं वो आपको second model में मिल जाते हैं In fact में काम करता हूँ आपके लिए link चोड़ता हूँ नीचे In the eye button यह eye button पर चोड़ूँगा यह नीचे description दोनों जगा छोड़ देता है आपके लिए link उसे जरूर जाके देख लीजे motoroctane.com पर हमने सारे variants को अच्छे से explain के आपके लिए तो आपको exactly पता चलेगा कौन से variant में क्या-क्या available है अब अगर मैं बात करूँ purely pricing की तो मैंने अलड़ी काया कि यह बहुत aggressive pricing है Honda City की अगर आपको उसका review देख रहा है मैं आपके लिए link चोड़ सकता हूँ हमने review किया Honda City का उसे compare किया with the Hyundai Verna अब Honda City में आपको दो engine options आते एक है 1.5 liter petrol 6-speed manual या CVT के साथ उपलाब्द है वो और दुसरा है 1.5 liter diesel ये केवल 6-speed manual के साथ उपलाब्द कराया गया अगर overall हम बात करें in terms of performance की तो तीनों एंजन काफी अचे in terms of performance आपको दिक्कत ने आगी मुझे personally अगर एक engine चूज करनी है it is the automatic CVT for me basically the petrol CVT for me that's the best pick अगर मुझे personally चाहिए क्योंकि अगर आप खुद गाड़ी चलाते city में majorly so I'll say automatic makes a great choice whereas अगर आप पीछे बैट के जा रहे तो you can buy a petrol manual or a diesel manual depending आपका driving कितना है अगर आपकी daily driving अगर 50-60 km से जाता है then in that case diesel makes sense अगर आपकी driving उससे कम है और आपकी minimalistic driving है city में तो petrol makes a lot more sense वहाँ पे let's add on to the next aspect इन दोनों इंजिन का performance अच्छा है mileage भी अच्छा है petrol आपको लगबग manual आपको city में देगा 12-14 का average और जो CVT है वो भी लगबग उतनी ही mileage देता है whereas diesel आपको 16-18 का average देगा in city highway पे अगर हम city की बात कर ले तो आपको 15-17 मिलेगा in the petrol whereas अगर आप एकदम प्यार से 80 पे चलते तो आपको 20 का average भी मिल सकता है अगर हम बात करें diesel की तो diesel आपको देगी close to say 22-24 km per litre on the highway तो यह fuel efficiency figures of this car दोनों के petrol डीजल दोनों का clutch एकदम light है gear shifts एकदम smooth है तो आपको दिक्कत नहीं आगी at any given point of time अब अगर हम design की बात कर लें of the Honda city तो यह काफी अद तक inspired है from the Honda Civic and Accord आपको कहीं कहीं अमेज की भी जलकियां दिखा ही देगी तो यह एक family look मिल जाता है on the new generation city साथ में आप यह भी notice करो कि जो top end model आते हैं उसमें आपको 9 LEDs आते हैं on the head lamp जिसमें से 6 चलते हैं on low beam और 3 activate होते हैं on high beam जो lower variance उसमें आपको projector lamp पाती है उसमें आपको you know you don't get the LED lights अंडरीथ आपको fog lamp दिये हो हैं इसमें साथ में आप यह भी notice करोगे कि side से जो Honda city का look है वो बहुत जादा नहीं बढ़ लाए compared to the previous car तो इस वज़े से वो familiarity जो आपको चाहिए होंडा city की वो अभी भी बरकरार है इसमें rear से इसके look change हो गए यह पहले से काफी अलग लगती है and this is a fresh look जो होंडा ने दिया है to the new generation city अगर आप Honda city में जाते हैं तो यहाँ पे आप features देखोगे कि इसको touch screen मिलता है 8 इंच का Android Auto, Apple CarPlay reverse parking camera, camera में भी 3 modes है, एक wide, एक very close और एक normal mode और साथ में आपका जो camera quality is decent not the best of the lot इसके अलावा आप notice करोगे आपको एक 7 इंच का TFT display भी दिया होआ अन दे फ्रंट जो आप बेसिकली चेंज कर सकते हो कस्तमाइज कर सकते हो कि आप आपको कई navigation देखना है या आपको you know you want to see something else तो आप हर बाद चेंज कर सकते हो कस्तमाइज कर सकते हो जो इसी गाड़ी में दिया हुआ है इन इस सेग्मेंट जो top-end model आता है उसमें speakers की quality भी better है compared to the lower variance क्योंकि ये better quality music system दिया हुआ है speakers दियो है rather on the top-end model इसमें आपको leather upholstery मिलती है और साथ में आपके पास storage spaces भी काफी है front में, rear में rear की seat इसकी सबसे spacious है in this segment most comfortable seat रदर अगर मैं spacious थाही वर्ड निया है most comfortable seat is segment में क्योंकि आपको seat का comfort तो अच्छा मिलता है space भी अच्छी खासी मिलती है साथ में जो आपको मानली जब नॉमल गाडी में बैठते हैं तो आपके पैर ऐसे जाते हैं इसमें आपके पैर ऐसे रहते हैं जिस वजे से आप जादा comfortably bed पाऊगे on a longer duration तो यहां पे comfort का अच्छा ध्यान दिया हुआ है इसमें headrest भी बड़े साइज के जिस वजे से काफी comfortable हो जाता है to sit in the car boot space भी गाडी की काफी बड़ी है so there's no sort of compromise in the quality space, features, specifications कापी जबर्दल से हैं on the Honda City as in overall package अगर मैं बात कर लू तो अब सवाल यह उठता है कि आपको Honda City लेनी चाहिए है नहीं मेरे हिसाब से it's a big yes अगर आप खुद चला रहे हैं तो petrol CVT is the best choice वेरास अगर आप पीछे बैट रहे हैं okay, then in that case pick whatever is your requirement के हिसाब से अगर majorly अगर आप सिटी में चला रहे हैं तो petrol CVT makes the most sense आज के तारीख में यह है हमारा आज का एक वीडियो on the Honda City 2020 मैंने अपके लिए अलड़ी एक 15 से 20 मिट का वीडियो बनाया on the city लगबग 25 मिट का वीडियो बनाया on the city and whatnot वो जाके देख लो आपको साब जो भी और सवाल बचेंगे ना आपको सारे जवाब वहां मिल जाएंगे मेरे हिसाब से VX एक perfect choice है in terms of variant अगर आपको सारे features जो चाहिए best value for money aspect पे चाहिए तो VX मेरे हिसाब से एक perfect choice है even V variant एक अच्छा अपग्रेड है उन लोगों को जो लोग Amaze जैसे model देख रहे है Amaze या फिर Desire जैसे model देख रहे है उनको एक अच्छा अपग्रेड मिल जाते है with the V variant जो काफी smart चीज़ की है from Honda तो थोड़े एक्स्टा कॉस्ट पे आपको एक मेजर अपग्रेड मिल जाते है in fact जो लोग SUVs भी देख रहे हैं maybe you know XUV 3OO, Nexon, Venue उनके लिए भी एक अच्छा अपग्रेड हो जाते है on the Honda City अगर वो थोड़ा सा बज़ेट और बढ़ा दे with the base model itself क्योंकि आपको काफी कुछ मिल रहा है in the Honda City itself so ये है हमारी आज की काहानी आज का वीडियो on the Honda City 2020 उम्मीद करते हैं आपको हमारी information useful रही हो हमने सबसे पहले आप तक ये information पहुंचाएं तो we deserve a like और कुछ भी सा वालो please कॉमेंट्स में पूछलो उनके जवाब में आप तक जल से जल पहुंचाँगा और हाँ सबस्क्राइब अगर आपने नहीं दबाया तो अभी जाएए सबस्क्राइब कीजिए तो नो मोटर अकरें यूट्यूब चैनल वहना आप मिस करें काफी सारे exciting news, reviews, car comparison by comparison जो हम आप तक पहुंचाते हैं रोजाना मिलेंगे कल फिर से एक नए वीडियो के साथ Take care, love you guys